तो माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम करता हूँ Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका। तो आज से हम लोग हर एक चैप्टर का छोटू शॉर्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज इस चैप्टर को हम 15 मिनट्स में पढ़ लेंगे। जो भी इस चैप्टर की इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इंपॉर्टेंट एक्सेप्शन है, इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज है, वो सब अच्छे से हो जाएंगे। और आप इस छोटू शॉर्ट के बाद अपने आप को चेक कर पाओगे कि आप स्टैंड कहाँ पर करते हो, है ना। इसमें आपने इससे मैंने कुछ क्वेश्चन पूछे हैं, मैं चाहूँगा आप उनके आंसर करो। और चार पांच क्वेश्चन है, अगर आप सारे क्वेश्चन के आंसर सही से कर देते हो तो आप मान सकते हो कि यस, आपको ये चैप्टर आता है। इस लेक्चर के नोट्स आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल जो कि Bharat Panchal सर के नाम से है। और अगर आप इंस्टाग्राम पर हो तो आपको कनेक्ट करना चाहिए, Bharat Panchal 92 मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, तो मोटिवेट हो जाओगे और आपके डाउट्स वगैरह वहाँ पर मैं आंसर कर दूंगा। तो चलिए, Coordination Compounds क्या होते हैं? एक्चुअल में एडिशन कंपाउंड्स होते हैं। और एडिशन कंपाउंड्स क्या होते हैं? जो दो या दो से ज़्यादा सिंपल कंपाउंड को जोड़ने से बनते हैं। अब जो आपके एडिशन कंपाउंड है दो तरह के हो सकते हैं, first is double salt and second is coordination compound. Double salt क्या होता है कि इस तरह के सॉल्ट जो अपनी आइडेंटिटी को लूज कर देंगे, है ना, बिल्कुल आयंस में ब्रेक डाउन हो जाएंगे। और अगर मैं Coordination Compound की बात करूं तो ये अपनी आइडेंटिटी को लूज नहीं करेंगे, अपनी आइडेंटिटी को बनाए रखेंगे प्रॉपर, बिल्कुल पूरी तरह से आयंस में डिसोशिएट नहीं होते हैं। अगर मैं डबल सॉल्ट के एग्जांपल की बात करूं, जैसे पोटास आलम है, K two S O four, A L two S O four, thrice twenty four H two. और Coordination Compound का तो पूरा चैप्टर ही है, बाकी बाकी C O N S three six और इस पर थ्री पॉजिटिव, ये हमारे पास एक Coordination Compound है। Coordination Compounds किसे कहा जाता है? Coordination Compounds को हम लोग कॉम्प्लेक्स भी बोल सकते हैं, है ना। कॉम्प्लेक्स क्या होते हैं भैया? जिसमें एक मेटल एटम जुड़ा होता है लिगेंड से। लिगेंड से कैसे जुड़ा होता है? लिगेंड से लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को लेके। और ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्यों लेते हैं? क्योंकि इनका न्यूक्लियर चार्ज हाई होता है, हाई न्यूक्लियर चार्ज होता है। इसके अलावा इनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है, जिससे इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करते हैं और अपने पास ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, तो कई सारी थ्योरीज हैं और सबसे पहले थ्योरी आती है वर्नर थ्योरी। वर्नर थ्योरी हमें क्या बताती है कि किसी भी Coordination Compound के अंदर जो मेटल होती है वो दो तरह की वैलेंसी शो करती है, एक होती है प्राइमरी वैलेंसी, एक होती है सेकेंडरी वैलेंसी। जो प्राइमरी वैलेंसी होती है वो आयनिक होती है, यहाँ पर नॉन डायरेक्शनल होती है, आयनिक है तो वेरी नाइस नॉन। ये क्या होगी हमारे पास? नॉन डायरेक्शनल होगी, आयनाइजेबल होगी एंड इक्वल होती है किसके? ऑक्सीडेशन स्टेट के। अगर आप कहीं पर भी ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेते हो तो वो उसकी प्राइमरी वैलेंसी कहलाएगी। सेकेंडरी वैलेंसी क्या होती है? डायरेक्शनल होती है, नॉन आयनाइजेबल होती है और ये किसके इक्वल होती है? Coordination number. इसकी एक सिंपल सी ट्रिक बना रखी हमने, पोस्ट ऑफिस से चिट्ठी। पोस्ट मतलब जो प्राइमरी वैलेंसी है ये क्या होती है भाई? ये होती है ऑक्सीडेशन स्टेट। और जो आपकी सेकेंडरी वैलेंसी होती है ये क्या होती है भाई? Coordination number होती है। क्लियर है ना? अब जैसे इस केस में मैं बात करता हूं तो आप इसका कोऑर्डिनेशन नंबर निकालोगे। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है? कितने लिगेंड्स हैं या लिगेंड्स के अंदर कितने डोनर एटम है। तो एन एच थ्री क्या है? एक मोनोडेंटेट लिगेंड है जिसके अंदर, इसके अंदर एक है तो छह के अंदर छह हो जाएंगे। तो यहाँ पर इसकी सेकेंडरी वैलेंसी क्या हो जाएगी? सेकेंडरी वैलेंसी क्या होती है? Coordination number. तो इसकी सेकेंडरी वैलेंसी हो जाएगी 6। Primary valency is oxidation state. तो अगर आप इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हो तो इसको एक्स मानोगे, एन एच थ्री कितने हैं? 6, एन एच थ्री 0, सी एल कितने हैं? 3 Minus one is equal to zero, X is equal to कितना हो जाएगा थ्री, तो यहाँ से इसकी प्राइमरी वैलेंसी क्या हो जाएगी, थ्री आ जाएगी। अब कुछ टर्म्स की तरफ चलते हैं, जैसे इस चैप्टर में बहुत ज्यादा यूज होने वाली टर्म है लीगेंड। लीगेंड किसे कहते हैं? These are atom, ion और molecule which donate lone pair of electron to central metal atom. Ligand क्या होता है? जिसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं और वो सेंट्रल मेटल एटम को अपने, अ, lone pair of electron donate कर देता है। अब जब ये डोनेट करेगा तो ये क्या कहलाएगा? लुईस बेस, है ना। अब लिगेंड्स को हम क्लासीफाई करते हैं, कई सारे तरीके हो सकते हैं क्लासीफाई करने के। जैसे हम on the basis of charge classify करें तो नेगेटिव लिगेंड, न्यूट्रल लिगेंड ही ज़्यादा पॉपुलर है, पॉजिटिव लिगेंड बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं होते। एग्जांपल की बात करें C N negative, F negative, C L negative, N O two negative, N O three negative, O H negative, O negative, O negative नहीं होता है, ओ टू नेगेटिव होगा। इधर आ जाओ, न्यूट्रल लिगेंड क्या है? H two O, N H three, C O, C H three, N H two, इस तरह से। पॉजिटिव लिगेंड के एक दो एग्जाम्पल याद कर लो, वैसे नहीं आने वाले। एन ओ टू पॉजिटिव है ना, N O positive, N H four positive. इसके बाद आता है basis on the number of donor sites, कि एक लिगेंड के अंदर कितने डोनर एटम है, उसकी डेंटिसिटी कितनी है। तो सबसे पहले मोनोडेंटेट लिगेंड, जिसके पास सिर्फ एक डोनर एटम होता है, जैसे एच टू ओ हो गया, एन एच थ्री हो गया, इसके अलावा C L negative, B R negative, इन सब के अंदर एक डोनर एटम होता है। इसके बाद बाइडेंटेट क्या होते हैं, जिनके पास दो डोनर एटम होते हैं, जैसे कि ऑक्सालेटो है। ऑक्सालेटो क्या होता है, C double O negative, C double O negative, C two O four two negative होता है ये। इसके अलावा है इथाइलिन डाइमाइन। ऑक्सालेट को हम लोग ओ एक्स से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं और इथाइलिन डाइमाइन को हम ई एन से, C H two N H two C H two N H two. और एक है पॉलीडेंटेट लिगेंड, जहां पर भी दो से ज्यादा डोनर एटम होंगे उसे हम लोग क्या बोलेंगे, पॉलीडेंटेट लिगेंड बोलेंगे। इसका बढ़िया एग्जांपल है E D T A, full form होती है ethylene diamine tetra acetate ion. Ethylene ये इथाइलिन हो गया, डाइमाइन ये दो नाइट्रोजन हो गए, एसिटेट आयन टेट्रा एसिटेट आयन ये चार एसिटेट आयन हो गए हैं, ठीक है। अब कई बार आपसे आप से इसकी डेंटिसिटी पूछी जाती है, तो यहाँ पर नेगेटिव है, ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव, it means ये दिए जाएंगे, चार डोनर एटम तो ही हो गए, और नाइट्रोजन के पास भी लोन पेयर होते हैं डोनेट करने के लिए, पाँच छः, ये हेक्सीडेंटेट लिगेंड हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है चिलेटिंग लिगेंड्स। चिलेटिंग लिगेंड्स किसे कहते हैं भाई? चिलेटिंग लिगेंड्स कहा जाता है हम्म, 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 हम्म। जब भी कोई बाइडेंटेट या पॉलीडेंटेट लिगेंड जुड़ता है सेंट्रल मेटल एटम से और एक रिंग बनाने लग जाए, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मैं बात करता हूँ P T C L two E N, है ना। अब जैसे ही हो गया, अब इसमें क्या करोगे, पी टी है, सी एल मोनोडेंटेट लिगेंड है, वो एक साइड से जुड़ेंगे, but E N ethylene diamine एक बाइडेंटेट लिगेंड है, ये दो साइड से जुड़ेगा, और जब ये जुड़ेगा एक रिंग की फॉर्मेशन होगी, है ना, कुछ इस तरह से आप लोग इसको जोड़ सकते हो, एक रिंग की फॉर्मेशन हो जाएगी यहीं पर। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे कि ये हमारे पास चिलेटिंग लिगेंड है। नेक्स्ट हमारे पास होता है एक एम्बिडेंटेट लिगेंड। एम्बिडेंटेट लिगेंड्स के किसे कहा जाता है? मोनोडेंटेट लिगेंड होते हैं जिनके पास दो डोनर एटम होते हैं, बट वो जुड़ते सिर्फ एक साइड से, which have two donating side but they attach to central metal atom from one side in one time. जैसे ये एस सी एन है, एन सी एस हो गया, सी एन है, एन सी हो गया, एन ओ टू हो गया, ओ एन ओ हो गया। क्लियर है? अच्छा, होमवर्क में आपको इसका नाम करना है, ये है K four M N C N six, और इस वाले का कोऑर्डिनेशन नंबर और ऑक्सीडेशन स्टेट आप लोगों ने बतानी है। आगे मूव करते हैं आइसोमेरिज्म। आइसोमेरिज्म क्या होता है? Two or more substance have same molecular formula but different structure और स्पेशियल अरेंजमेंट, मतलब डिफरेंट लिंकिंग होगी, डिफरेंट अरेंजमेंट होगी लिगेंड्स की, और इसकी वजह से उनकी कुछ फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज भी डिफरेंट हो जाए, तो इस तरह के, अ, कंपाउंड्स को हम लोग आइसोमर्स बोलते हैं। दो तरह के आइसोमर बहुत देखने को मिलते हैं आपको, एक स्ट्रक्चरल और एक स्टीरियो। स्ट्रक्चरल जिसमें स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है, और स्ट्रक्चरल का सबसे पहला टाइप है आयनाइजेशन आइसोमर। आयनाइजेशन आइसोमर क्या होते हैं कि जब आप इनको ब्रेक डाउन करते हो तो अलग अलग आयन देंगे। जैसे आप इसको तोड़ोगे तो एक इसमें टूटेगा, ये तोड़े टूटेगा एक सल्फेट आयन में, और अगर आप इसको तोड़ते हो तो एक इसमें टूटेगा ब्रोमाइड आयन में, है ना। बाकी अगर आप इस पूरे पे देखते हो फॉर्मूला सेम है, फॉर्मूला सबका ही सेम मिलेगा। आयनाइजेशन में आयंस अलग अलग होंगे। हाइड्रेट आइसोमर्स में क्या होगा, एच टू ओ जो रोल प्ले कर रहे हैं लिगेंड का और काउंटर आयन का, वो अलग अलग हो जाएंगे, है ना। अब जैसे अंदर एच टू सिक्स है, अगले केस में एच टू बाहर अंदर फाइव है, पहले केस में एच टू एक भी नहीं है अंदर, अगले केस में एक एच टू हो गया। तो हाइड्रेट आइसोमर क्या होता है, जो वाटर मॉलिक्यूल के कम ज्यादा होने से हो। लिंकेज आइसोमर की फिक्स कंडीशन है कि लिंकेज आइसोमर में क्या होगा, आपको, अ, एम्बिडेंटेड लिगेंड देखने को मिलेंगे हमेशा। तो जहां पर भी एम्बिडेंटेड लिगेंड है इट मींस वहां पर आपको लिंकेज आइसोमर देखने को मिलेगा। जैसे एन ओ टू हो गया, ओ एन ओ हो गया, इस तरह से इन्होंने डिफरेंट लिंकिंग कर ली। कोऑर्डिनेशन आइसोमर्स क्या होता है कि इसमें लिगेंड्स का इंटरचेंज होता है, दो कोऑर्डिनेशन स्फीयर होते हैं। जैसे सीओ के साथ अभी एन एच थ्री है, सी आर के साथ अभी सी एन है, अगले केस में क्या हो जाएगा, सीओ के साथ एन एच थ्री की जगह सी एन आ गया और सी आर के पास क्या आ गया, एन एच थ्री। लिगेंड्स का इंटरचेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म आ जाता है। इसके बाद स्टीरियो आइसोमेरिज्म की बात करें, स्टीरियो में क्या होगा, ज्योमेट्रिकल, ऑप्टिकल। ज्योमेट्रिकल जिसमें same ligand occupy adjacent position, और एक होता है trans, same ligands occupy opposite position, ठीक है। जैसे एक मेटल है, ठीक है, अगर इसके सेम लिगेंड्स ऐसे हो जाएं ए ए और ये X X, same ligands opposite side पे है तो इसे क्या बोलेंगे, सिस। और अगर ऐसे हो जाए एम ए ए और इधर एक्स एक्स, तो इसे हम लोग क्या बोल देंगे, ट्रांस बोल देंगे। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट। नेक्स्ट बात करते हैं ऑप्टिकल आइसोमर्स किसे कहते हैं, जिनकी mirror image non superimposable बनती है, ठीक है। और ऑप्टिकल आइसोमर के लिए दो कंडीशन है, पहला कोऑर्डिनेशन नंबर आपका सिक्स होना चाहिए और दूसरा, अ, क्या होना चाहिए, कम से कम एक बाइडेंटेट लिगेंड होना चाहिए। और इमेज का ध्यान रखना वो नॉन सुपर इम्पोजेबल बननी चाहिए। जैसे अगर आप इसकी इमेज बनाओ तो इसके ऊपर फिट नहीं होगी, जैसे ओ की इमेज ओ के ऊपर फिट हो जाती है तो वो सुपर इम्पोजेबल है, ठीक है। बट अगर आप बी की इमेज को करोगे तो बी उल्टा बी हो जाएगा, तो वो नॉन सुपर इम्पोजेबल इमेज होगी। जैसे इसमें जो लेफ्ट है ये राइट है, ये क्या हो जाएगा, लेफ्ट राइट, जो राइट है वो इसका लेफ्ट हो गया और राइट इसका लेफ्ट हो गया। क्लियर है, इस तरह से होता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज क्या होती है? Arrangement of ligands in the increasing order of their field strength, है ना। उनके अंदर कितनी स्ट्रेंथ है, वो कितनी एनर्जी सप्लाई कर रहे हैं और कितना वो एक डी ऑर्बिटल को स्प्लिट करवा सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये है, अ, इसको याद रखने की ठीक है, आएगी बारात सुन शाने कल सीधा फरीदाबाद से, ओ ऑक्स यानी बेल ऑक्सैलेटो बोलते हैं, को पानी पिला, उठता हुआ अमीन मिलेगा इन नॉर्थ कनाडा और कोलंबो। एच टू ओ से पहले माना जाता है कि वीक फील्ड लिगेंड होते हैं और एच टू के बाद सारे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड माने जाते हैं, बट ऑक्सालेटो जो है वो एक कंडीशनल स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग लिगेंड का रोल प्ले कर जाता है अगर ये सीओ के साथ हो तो ये एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड का रोल प्ले करने लग जाता है। आगे बात करते हैं तो सबसे पहले बात है वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाते हैं। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी हमें क्या बताती है? मैग्नेटिक मोमेंट बताती है, मैग्नेटिक नेचर बताती है और सबसे बढ़िया हाइब्रिडाइजेशन और ज्योमेट्री बताती है। क्लियर है? अब इसके अलावा inner orbital complex, outer orbital complex तो बताया जा सकता है। इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स क्या है? जैसे कभी hybridisation D two S P three आ जाए या कभी hybridisation S P three D two आ जाए। D two S P three में अंदर की तरफ डी आया है, S P three D two में बाहर की तरफ डी आया है। इसमें आपने एन माइनस वन डी का यूज किया है और इसमें आपने एन डी का यूज किया है। ठीक है, अगर बाहर डी का यूज होता है तो वो आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स होता है और अगर अंदर डी का यूज होता है तो वो इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स होता है। ठीक है, ये क्या होते हैं? इन्वॉल्व इनर डी ऑर्बिटल, ये क्या इन्वॉल्व करता है? आउटर डी ऑर्बिटल को। इसमें लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनते हैं और इसमें हाई स्पिन, हाई स्पिन मतलब बहुत ज़्यादा सिंगल इलेक्ट्रॉन्स होंगे, है ना। इसमें have less number of unpaired electron और इसमें या फिर होंगे ही नहीं, और इसमें क्या होता है? Large number of unpaired electron. Valence bond theory हमें क्या बताती है? Metal ligand bond arise due to the donation of electron pair from ligand to central metal atom. ठीक है, the metal atom ion under the influence of ligand can use N minus one D, N S, N P, N D orbital for hybridization. Ligand जब अप्रोच करता है तो जो मेटल एटम है N minus one D, N S, N P, N D का यूज करता है इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करने के लिए, बॉन्डिंग के लिए, हाइब्रिडाइजेशन के लिए। आपको पता होगा अगर कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है तो हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री हो सकती है, उसका नाम होगा टेट्राहेड्रल। अगर कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है तो हाइब्रिडाइजेशन डी एस पी टू भी हो सकती है, तो उस केस में सॉरी ज्योमेट्री क्या होगी भैया? स्क्वायर प्लेन है। अब अगर कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो दो hybridization possibility D two S P three, S P three D two, इन दोनों को ही हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्टाहेड्रल बोलते हैं। अगर आपको कहीं पे बताना है कि कोई सब्सटेंस पैरामैग्नेटिक है या डायमैग्नेटिक है तो आप कैसे बताओगे? आप ये देखो कि वहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है कि नहीं। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो वो पैरामैग्नेटिक होगा, और अगर पैरामैग्नेटिक है तो आप उसकी मैग्नेटिक मोमेंट निकाल लोगे। मैग्नेटिक मोमेंट को हम लोग म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, फॉर्मूला क्या होगा? Root N into N plus two, where N is number of unpaired electron और मैग्नेटिक मोमेंट की यूनिट क्या होती है? B M. रोल जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो होता है स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड का, वीक फील्ड लिगेंड का, वहाँ से सारा डिस्टिंग्विश आता है, सबसे मेन फर्क आ जाता है। अगर कोई स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है like C N negative, N O two, C N, N S three, ये क्या करते हैं? पेयरिंग करवा देते हैं इलेक्ट्रॉन की। अगर इनको कहीं पे सिंगल दिखाई देता है ना, ये घर के बड़े है ना, जैसे तुम्हारी शादी करवाना घर के बड़ों की जिम्मेवारी है। लाइक क्या होता है, कुछ बंदे लव मैरिज कर सकते हैं बट कुछ मैरिज ऐसे के होते हैं जिनकी लव मैरिज पॉसिबल नहीं है, तो फिर उनको अरेंज मैरिज होती है, तो फिर अरेंज मैरिज होती है तो घर वाले कराते हैं, है ना। तो ये घर के बड़े हैं जो पेयरिंग करवाएंगे, है ना, जिनके भरोसे हैं हम लोग। आगे मूव करें, वीक फील्ड लिगेंड किसे कहते हैं? Like C N negative, B R negative, H two, ये पेयरिंग नहीं करवा सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल है C O C N six three negative. सबसे पहला केस आप लोग क्या करोगे, यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे। सी ओ को एक्स मानोगे, सी एन कितने हैं सिक्स, कितना चार्ज होता है माइनस वन, इज इक्वल टू क्या लिखोगे minus three, X is equal to कितना हो जाएगा थ्री। तो सबसे पहले आप सी ओ थ्री प्लस की कॉन्फ़िगरेशन करोगे, तो कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगी भाई, सी ओ का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी सेवन, कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी A R eighteen four S zero three D six, D में आपने सिक्स इलेक्ट्रॉन फिल किए, दो तीन चार पाँच छः। उसके बाद ये देखो कि सी एन है, सी एन एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, तो स्ट्रॉन्ग लिगेंड है तो ये पेयरिंग करवा देगा इधर इलेक्ट्रॉन्स की, इधर पेयरिंग हो गई तो इधर क्या आएंगे लिगेंड्स। अब कितने लिगेंड्स है, छः लिगेंड है, तो एक दो तीन चार पाँच और ये छः। तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, पहले अंदर का डी यूज़ किया है डी टू, फिर एक एस यूज़ किया है और पी तीन का यूज़ किया है D two S P three. अब दो तीन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि पैरामैग्नेटिक है कि डायमैग्नेटिक है, तो आपको दिखाई दे रहे सारे इलेक्ट्रॉन पेयर हैं, तो इट इज डायमैग्नेटिक। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि, अ, इनर ऑर्बिटल आउटर ऑर्बिटल है, आपने अंदर वाले डी का यूज किया है तो ये इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स है क्योंकि इसमें पेयर्ड इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा है। क्लियर है। और hybridisation D two S P three geometry को क्या बोलेंगे, ऑक्टाहेड्रल। सिमिलरली अगर हमारे पास आ जाए F E F six three negative आ गया, मान के चलो आ गया, तो सबसे पहले आप एफ ई की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लोगे, एक्स मानोगे एफ ई को, फ्लोरीन छः है, माइनस वन चार्ज होता है, इज इक्वल टू में आप लिखोगे minus three, X is equal to कितना आ गया थ्री। तो सबसे पहले आप एफ ई थ्री पॉजिटिव की जब कॉन्फ़िगरेशन करोगे बेटा तो क्या आ जाएगी भाई, A R eighteen four S zero और थ्री डी फाइव, है ना। डी में फाइव इलेक्ट्रॉन आपने फिल कर दिए, वन टू थ्री फोर फाइव। अब फ्लोरीन एक वीक फील्ड लिगेंड है, मैंने लिखवाया था आएगी बारात कल सीधा फरीदाबाद से, है ना, वैसे कुछ था। तो वीक फील्ड लिगेंड है तो इनकी पेयरिंग नहीं हो सकती, ये ऐसे ही रहेंगे। तो जो लिगेंड्स अप्रोच करना स्टार्ट करेंगे वो यहाँ से अप्रोच स्टार्ट करेंगे। तो पहले इधर एक एस में लिगेंड आएगा, फिर तीन इधर आ जाएंगे पी में, है ना, दो इधर आ जाएंगे। तो यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन क्या है, S P three D two, ठीक है। ज्योमेट्री क्या है ये, ये ज्योमेट्री है क्योंकि बाहर वाले डी की फीलिंग की है आपने, ये है, अ, ऑक्टाहेड्रल है और एक आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है, है ना। जब बाहर वाले डी का यूज करते हो तो उसे आउटर ऑर्बिटल कहते हो आप लोग। और दूसरी बात क्या है भाई, अ, अनपेयर्ड है तो पैरामैग्नेटिक है, और पैरामैग्नेटिक है तो म्यू क्या आ जाएगा, root N into N plus two. बता रहे हैं एक बार कमेंट सेक्शन में इसकी मैग्नेटिक मोमेंट कितनी आएगी। नेक्स्ट थ्योरी आती है क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, इसको हम सी एफ टी बोलते हैं। ये बहुत ज़्यादा पूछी जाती है कि कोई कलर आपको बताना हो कि कोई कंपाउंड कलर्ड है या कलरलेस है, या फिर आपसे ना कॉन्फ़िगरेशन पूछ ली जाती है। चलो, ये क्रिस्टल फील्ड थ्योरी क्या मान के चलती है, that metal ligand is ionic in nature. Metal ligands का जो बॉन्ड है वो आयनिक इन नेचर है। लिगेंड्स को इन्होंने नेगेटिव चार्ज का मानना और मेटल को इन्होंने पॉजिटिव चार्ज का मानना, ठीक है। लिगेंड्स अपने इलेक्ट्रॉन देता है, अप्रोच करता है, मेटल के पास ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो उसके डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग हो जाती है। याद रखना ऑक्टाहेड्रल में स्प्लिटिंग कैसे होती है, ऑक्टाहेड्रल को मैंने याद रखा ओ ए और टेट्राहेड्रल को मैंने याद रखा टी टू, टेट्राहेड्रल को टी टू। सर क्या मतलब है ऑक्टाहेड्रल का ओ ए? ऑक्टाहेड्रल में ई ऊपर जाएगा, ई पता है ना, डी के पांच ऑर्बिटल होते हैं इस तरह से, ठीक है, एक होता है डी एक्स वाई, एक होता है डी वाई जेड, एक होता है डी जेड एक्स है। यहाँ पर अगर आप इसकी शेप बनाओगे ना तो जो आपके लोब्स बनेंगे वो क्या बनेंगे, बिटवीन दी एक्सिस बनने वाले हैं। ठीक है, ये डी एक्स वाई है, डी जेड है, डी जेड एक्स है, डी वाई जेड है, और एक होता है डी, अच्छा इनको हम कलेक्टिवली क्या बोलते हैं, these are known as T two G, और ये ईजी है, D X square minus Y square, D Z square, यहाँ पर ऑन द एक्सिस आपके लोब्स बन जाते हैं। ठीक है, ये जो दो हैं ये क्या है, D X square minus Y square और एक है डी जेड स्क्वायर, इसे बोलते हैं ईजी, इसे क्या बोलते हैं टी टू जी। ऑक्टाहेड्रल में ईजी ऊपर जाता है, टी टू जी नीचे रहता है, और जो ऊपर जाता है उसकी एनर्जी पॉजिटिव रहती है, जो नीचे जाता है उसकी एनर्जी नेगेटिव रहती है। ठीक है, टेट्राहेड्रल में टी टू, टेट्राहेड्रल के लिए टी टू मामा, टी टू ऊपर जाएगा, ये जा रहा ऊपर टी टू। ऑक्टाहेड्रल और टेट्राहेड्रल की अगर एनर्जी का रिलेशन अगर आपसे कोई पूछे, क्योंकि इससे कई बार क्वेश्चन भी बने हुए हैं, तो आप क्या कर सकते हो, डेल्टा टी जो होता है फोर बाई नाइन टाइम्स होता है डेल्टा ओ। अगर कभी डेल्टा ओ ज़्यादा हो किससे, पेयरिंग एनर्जी से, अगर कभी पेयरिंग एनर्जी ज़्यादा होती है ना तो क्या होगा भैया, वहां पर पेयरिंग नहीं हो पाएगी, pairing doesn't take place, doesn't take place. Sir क्या मतलब हुआ, ये पेयरिंग कहाँ नहीं होगी भैया, अगर वीक फील्ड लिगेंड होगा, है ना, वीक फील्ड लिगेंड की वैसे भी एनर्जी कम होती है। अगर delta O crystal field splitting energy of octahedral complex से ज़्यादा हो पेयरिंग एनर्जी से, तो पेयरिंग एनर्जी से ज़्यादा है तो पेयरिंग होगी, पेयरिंग टेक्स प्लेस। ठीक है, और ये कब होगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के केस में होगा। ठीक है, ऑक्टाहेड्रल में ईजी ऊपर जाता है, टेट्राहेड्रल में टी टू जी ऊपर जाता है, ये बात याद रखना। ठीक है, हाँ, strong field ligand weak field से क्या होगा, अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आ जाए तो स्प्लिटिंग ज़्यादा हो जाती है, वीक फील्ड में स्प्लिटिंग कम रहती है। और बेटा जी ये आपका होमवर्क है, इस केस में आपको हाइब्रिडेशन बतानी है और इस केस में आपको कन्फिग्रेशन बतानी है। बस ये आपने होमवर्क कर देना है और इसको अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देना है सो that कि उनकी हेल्प भी हो सके और मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन आए। बहुत जल्द मिलते हैं, ख्याल रखिए, God bless you, please take care, जय हिंद।